नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं sohan Sharma kitchen king. मैं हूं sohan Sharma और आज हम बनाएंगे साबूदाना की खिली खिली खिचड़ी। तो चलिए शुरू करते हैं। एकदम खिली खिली, एक एक दाना खिला खिला हुआ है इसका और बिल्कुल भी बिना चिपके एकदम खिले खिले दानों की खिचड़ी बनाएंगे, बिल्कुल ऐसी ही। इसके अंदर मैं आपको दो टिप्स बताऊंगा, वीडियो से शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिए। कभी भी आपकी खिचड़ी ना ही तो आपस में चिपकेगी और बिल्कुल खिली खिली बनेगी। तो वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले और पहली बार हमारा चैनल देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही दबा दीजिए बेल आइकन का बटन ताकि हमारी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं sabudane ki khichdi बनाना। सबसे पहले मैंने ये साबूदाना लिया, एक बोल साबूदाना लिया। आप बोल से लीजिए, कप से लीजिए, उसी से आपको नाप रखना है। ये करीब 100 ग्राम साबूदाना है। मैंने इसको एक स्टील के बर्तन के अंदर डाल दिया है और इसको अब अच्छे से 3-4 बार आपको पानी से वॉश करना है, जब तक इसके अंदर से पाउडर ना निकले, वाइट वाइट सा निकलता रहे तब तक आपको इसे वॉश करना है। मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है इसको और उसी कटोरी से, जिस बोल से मैंने साबूदाना लिया था, उसी बोल से एक बोल पानी डाल रहा हूँ। यही नाप से आपको साबूदाने भिगाने हैं। आप चाहे तो इसको ये 2 घंटे में भीग जाते हैं, आप चाहे तो 3 घंटे 4 घंटे भी भिगो सकते हैं। अगर सुबह बनाना तो रात को भी भिगो के रख सकते हैं। बिल्कुल अच्छे से भीग चुके हैं ये। देखिए एक एक दाना खिल गया है इनका, 2-2.5 घंटे भिगाए हैं मैंने और ये बिल्कुल परफेक्ट भीग गए एकदम। तो अब हम तैयारी कर लेते हैं। कड़ी पत्ते लिए मैंने 8-10 कड़ी के पत्ते और ये एक छोटे आलू को छील कर मैंने लंबे पीस में काट लिया। एक हरी मिर्ची को बिल्कुल बारीक काट लिया है और हरे धनिए को भी मैंने बारीक काट लिया। इन सबको अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है। पहले आपको अच्छे से धो लेनी है सब्जियों को। और ये 50 ग्राम मूंगफली दाना है। अब हम कड़ी पत्ते को बारीक काट लेते हैं, बारीक काट लेते हैं ताकि मुंह में ना आए और बिल्कुल अच्छा भी लगे ऐसे हरा हरा खिचड़ी के अंदर। कड़ी पत्ते को हम बारीक काट चुके हैं, सब्जी सब चीज़ें रेडी है। गैस को फुल आंच पे ऑन कर लिया है और कढ़ाई चढ़ा दी है। इसके अंदर मैं ये 50 ग्राम जो मूंगफली थी हमारे पास वो डाल देते हैं। इसको चलाते हुए हमें गर्म करना है, इसको सेकना नहीं है, मूंगफली को गर्म करना है। क्यों कि इसके, इसका छिलका हट जाए, बस इतना ही। मूंगफली गर्म हो चुकी है, एक डेढ़ मिनट के अंदर बिल्कुल मूंगफली गर्म हो चुकी है। तो इसको हम गैस से हटा लेते हैं, गैस को कर देते हैं बंद और इसको एक प्लेट के अंदर डाल लेते हैं। मूंगफली गर्म इसलिए करते हैं कि इसका छिलका आसानी से हट जाए हम, हमसे। तो अब मैंने एक कटोरी ली है, इस कटोरी की मदद से मैं इनको दबा रहा हूं ताकि मूंगफली का चूरा भी हो जाए और इसका छिलका भी हट जाए। आप बेलन से भी हटा सकते हैं या फिर माम दस्ता होता है उससे भी आप नी-, जो नीचे की साइड होती है उससे भी दबा दबा के आप हटा सकते हैं।
देखिए, इनको अब थोड़ा सा मसल लेना है ताकि छिलका पूरी तरीके से हट जाए। मूंगफली को मैंने सेका नहीं है, खाली गर्म करके इसको थोड़ा ऐसे कूट लिया है कटोरी से, या आप बेलन से भी कर सकते हैं। अब इसका छिलका इस तरीके से आपको हटा लेना है, नहीं तो हवा की मदद से भी आप इसका जो छिलका है वो हटा सकते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से आपको इसका छिलका हटा लेना है, एकदम आराम से छिलके हट जाएंगे इसके और बिल्कुल भी इसके अंदर ये छिलके का कचरा नहीं रहेगा। देखिए सारे छिलके हटा दिए। अब मूंगफली थोड़ी बड़ी लग रही है मुझे, बिल्कुल थोड़े चूरा चाहिए मुझे मूंगफली का, तो मैं इसको थोड़ा सा और दरदरा कर लेता हूँ। पीसना नहीं है, इसी तरीके से करना है। फिर मैंने गैस को जलाया फुल आंच पे और उस पर कढ़ाई चढ़ा दी है और इसके अंदर मैं तेल डाल रहा हूँ एक बड़े चम्मच। ज़्यादा तेल नहीं डालना है, साबूदाने की खिचड़ी के अंदर ज़्यादा तेल नहीं लगता। अब सबसे पहले तो ये जो आलू हमने जो बारीक लंबे पीस में एक पीस काटा था उसको हम ब्राउन कलर का कर लेते हैं, फ्राई कर लेते हैं। आप चाहे तो मूंगफली के साथ भी आलू डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो ये फ्राई का जो टेस्ट है ना खिचड़ी के साथ बहुत अच्छा आएगा। तो आलू ब्राउन कलर का हो चुका है, एक डेढ़ मिनट बाद पक भी चुका है। इसको हम बोल के अंदर निकाल लेते हैं। देखिए अब इसी तेल के अंदर हम खिचड़ी छोंक देते हैं। आप घी में भी छोंक सकते हैं, तेल में भी छोंक सकते हैं। तेल गर्म है, मैंने चौथाई छोटी चम्मच इसके अंदर राई डाली है। जैसे राई हो तड़तड़ा गई तो वैसे मैंने मूंगफली का जो हमारे पास चूरा था वो डाल दिया है। गैस को अब आपको धीमी आंच पे कर देना है। अब धीमी आंच पे रखना है लगातार आपको गैस को, और इसको डेढ़ दो मिनट इस तरीके से फ्राई करना है। मूंगफली को पकाना है, मूंगफली पक जाए, जले नहीं। जैसे ही डेढ़ दो मिनट हो गए इसके अंदर मैं कड़ी पत्ते डाल देता हूँ। मूंगफली हमारी हल्की ब्राउन हो चुकी है, इतनी ही चाहिए। कड़ी पत्ते को थोड़ा सा चलाया, उसके बाद मैंने हरी मिर्ची हमारे पास जो एक बड़े चम्मच कटी हुई थी, एक हरी मिर्ची ली है मैंने, आप कम भी ले सकते हैं, उसको भी मैंने डाल दिया और तीस सेकंड तक उसको चलाया मैंने। उसके बाद हम इसके अंदर मसाले डाल देते हैं। हल्दी पाउडर डालना है चौथाई छोटी चम्मच, ज़्यादा नहीं डालना है। उसके बाद हमारे पास जो आलू फ्राई किए हुए थे, एक आलू फ्राई किया हुआ था, वो हम डाल देते हैं। चलिए आलू को भी थोड़ा सा चला दिया है मैंने। और अब हम इसके अंदर हमारे पास जो साबूदाने भीगे हुए रखे हुए थे वो सारे के सारे डाल देने हैं। देखिए कितने एकदम खिले खिले साबूदाने हैं। इस नाप से आप भिगोगे तो इतने अच्छे साबूदाने बनेंगे। आपको अब नमक डालना है। मैं आधा छोटी चम्मच नमक डाल रहा हूं और चौथाई छोटी चम्मच मैंने मिर्ची पाउडर डाला है। आपको नमक बहुत ही हिसाब से डालना है। अब मैं इसके अंदर चौथाई छोटी चम्मच चीनी के दाने डाल रहा हूं और अब मुझे एक छोटी चम्मच नींबू का जूस चाहिए, तो मैं आधा नींबू डाल रहा हूं।
एक छोटी चम्मच जूस है करीब इसके अंदर। और अब इसको हम मिला देते हैं। ध्यान रखिए मूंगफली जब ये गैस को आपको धीमी आंच पे रखना है और इसे एक डेढ़ मिनट दो मिनट करीब इसको इस तरीके से चलाना है, तेज आंच पे नहीं। ये सिर्फ बाफ से पकते हैं। दूसरी टिप्स ये है कि ये सिर्फ बाफ से पकते हैं। अगर तेज आंच रखेंगे, थोड़ा सी भी अगर कढ़ाई के अंदर चिपक गए तो ये सही नहीं होंगे। अब इसके अंदर हरा धनिया डाल देते हैं। ये बिल्कुल भी नहीं चिपके हैं और हल्की हल्की कढ़ाई की कढ़ाई हल्की हल्की गर्म है, उससे ये बिल्कुल पक चुके हैं। ज़्यादा देर नहीं पकाना है, एक दो मिनट के अंदर ये बिल्कुल वाइट से आपको एक चमकीले मोती जैसे नजर आने लग जाएंगे। ये देखिए बिल्कुल खिली खिली खिचड़ी बनी है, बिल्कुल रेडी है खिचड़ी बनकर। साबूदाने को आपका इस चीज़ का ध्यान रखना, एक तो भिगे, भिगोते हुए और दूसरा गैस पे हम जब छोंकते हैं तो गैस को धीमी आंच पे रखना है। देखिए कढ़ाई को हटा लिया मैंने गैस से और एक बोल के अंदर निकाल लेता हूं। देखिए बिल्कुल खिली खिली खिचड़ी बनी है। आप इसको नाश्ते के अंदर बना सकते हैं, बिल्कुल हल्का नाश्ता। आप इसको दही के साथ भी खा सकते हैं, हरी चटनी के साथ भी खा सकते हैं। आप इसके अंदर अगर ड्राई फ्रूट्स डालना चाहे तो वो भी आप फ्राई करके डाल सकते हैं, जैसे काजू है, बादाम है और ये सब चीज़ें डाल सकते हैं। देखिए मैंने प्लेट के अंदर देखिए कितनी खिली खिली खिचड़ी लग रही है, बिल्कुल भी चिपकी हुई नहीं है। तो पहली बार अगर हमारा चैनल देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता हूं फिर मैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए।